नमस्कार मदा मुदर लोवनी रियाक नेटिव बेसिक्स पार्ट टू माँ स्वागत छा अब आमी यूजर ले डिसाइड बटन क्लिक करदा खेरी किये गरने बनने कुरे डिसाइड गर्शों कसरी बन्दा खेरी यहाँ बटनमाँ अनप्रेस बनने प्राप्प पास करे रहा अनप्रेस यहले चाहें फोंक्छन लीन शा यहसमाँ फोंक्छन पास करों शीस ड़्ट हैंडल अब यूजर फोंक्छन आमले क्लाश्य वित्रबना अनु बर्ने अचा handle decide button press यो function लेखने तरीका येदी तपाईले बुजीरन वाको साइना वने जावाई स्क्रिप्ट को ES6 standard को arrow function वने रहा तपाईले येरन परने उन्च यो arrow function हो यो लेखने तरीका तपाईले पढ़ना सकने उन्चा अन्लाइन मा खोजे रहा अब की उन्चा वने बसी यूजरले यो बटन प्रेस करे बसी अन्प्रेस मा यू पास करे आशो आमले त्यो भाई बसी यूजरले यो बटन प्रेस करदा यो function क्वाल उन्चा अब यो function मा यमले की गरनू परे वन्दा आखेरी यो list of activities बाड़ा योटा random activity देहाऊनू परे अब कोसरी देहाऊने ता random number कसरी generate करने त्यसको लागी जावाई स्क्रिप्ट को math function चा एरो let selected index बने रोड़ा वेरावल बनाऊ येस मा चाहे math.random येल्ले क्ये गर सता returns pseudo random number between 0 and 1 मन राशा ये math.random लेछा येमले 0 र 1 को बीचको येवडा random वालू generate गर सा जाईले पनी अब येमले ता 0 र 1 बीचको वालू ले हुँद अब येमले ता क्ये चाहिन छा 0 देखी 4 बीचको वालू 3 बीचको वालू चाहियो त्यो कसरी निकालने बंदा खेरी math.random into 4 गरे बने चाहिए 0 देखी 3 सम्मा को वालू निकाल चाहिए अब ये चाहिए decimal मा आउसा येमले चाहिए decimal चाहिए गो होई ना येमले इंटीजर चाहिए चाहिए ते बेरा येमी येले क्ये गरने बंदा खेरी math.floor floor मा round up करने येल्ले decimal वालू लाई round up करे रा इंटीजर बनाऊंशा ये करने औनि तेस पची अब यू सेलेक्टेड इंडेक्स लाई चाहिए एल्ले नया वालू ले अपडेट गरनू परे को यव अब्लिकेशन को yote state लाए आमले अपडेट गरनू परे कौसरी गरने था इस्टेट चाहिए आमी normal assign गर रा आपडेट गर देनों बने को इस्टेट आपडेट गरने लाएचा आमी सेट इस्टेट बनने फॉंक्शन यूज गरशों जुन चाहिए रियाक्ट को फॉंक्शन ओ कौसरी गरशों था दिस्टाट सेट इस्टेट अनि इसमा आमी अबजेक्ट पठाऊंचों आम लाएच कि अपडेट गरनूँछा इस्टेट को ते की वालू पेर मात्रा आमी याँ पठाऊंचों अब एती गरी शाकर पेची आमरो इस्टेट को सेलेक्टेड अक्टिविटी इंडेक्स माँचाई यह रैंडमली जेनरेट गरेको सेलेक्टेड इंडेक्स अपडेट हुँँचा औनी यहां ब्यालू देहाँ दा खेरी यही सेलेक्टेड अक्टिविटी इंडेक्स गर्रा देहा का शाँ तेवार यहले अटोमेटिकल ली कैम गरनू परने हुँचा यहरों गर सके गर देना सेब गर रह यहला है रिलोड गर रहे यहर नौस डिसाइड थीछा यहले क्याम गरेको साँ अब आमले व्यू अपडेट गरन लाइता क्यावन लेहका सैनो बनेको यू कोड तकाविबने अपडेट गर्या शैनो रियाक्ट ले छाई तपाइको इस्टेट मां क्याई अब यहा नेरी महीले यो इन्टु 4 गर रहाशु अब इन्टु 4 गर रहा था हुँद युजर ले अक्टिविटी थापे पसी यो अक्टिविटी को साइज ता बढ़ दाए जान्छा तेसको लागे आमे किये गरने ता this.state.activities.length लिने यो अक्टिविटी को लेंथ जाती छा तेती ले multiply गरने अईले सम्मा आमीले बटन कसरी यूज गरने बटन ट्रेस गरदा हेरे कसरी काम गरने रहा इस्टेट लाई कसरी अपडेट गरने रहा डिफाइन गरने बन रहा हेरे हुँद अब आम लाई यूजर लाई list of value, predefined list of value मात्रे दिये रहा ता भायना यूजर लाई अक्टिविटी आफला मोन लाई का अक्टिविटी थबन बने पावनुपरे हो तेसको लागी यूजर को इन्पुट कसरी लिने text input यूज गरे रहा तेला कसरी यूज गरने बन रहा आमी अब हेर चौं सबन्दा पहले यूजर को इन्पुट लिने लाई text input वनने component यूज गरनू परछा जुन चाइं HTML को इन्पुट वनने component जस्ताई हो यूज लाई सबन्दा पहले react native बाड़ा import गरनू परे हो तो import गरी सागे बशी एसरी तबाइन लेखना सकनू उन्छा अनि एसमा HTML मा पास प्लेस ओल्डर अट्रिबूट पास करना पाइन चाइं प्लेस ओल्डर ले चाइं यहां dummy text प्लेस ओल्डर टेक्स्ट के देहाँने वनर डिटरमाइन गर्शा जुन यहां देखी रहा सा add new activity तेसपची styling इस्टाइलिंग अरू धिना मिल्चा बेसिक इस्टाइल रए यो सपपए रियाक्नेटिब को डकुमेंटेशन मा गवायरा तपमाईले केके अरू styling अरू प्राप्स अरू यो text input ले support गर्शा तपमाईले तेहां यहां यहां सकना उन्छा अब आमी user ला यो text input मा value आलना कसरे दिने रा user ले input गरेका value कसरे लिने वनरा हेर चाओं सबंदा पहले user ले input गरेका value store गरना कलागी state मा आमी योटा नयाकी value पेर थपमाँ add activity text बने रहा यहां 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 यह value पास करों value बनने प्राप्माँ यह html संगा सिमिलर सा this.state.add activity text save गरों अब यह ता initially state मा वाको value यहां दिन मिले अब की उनुपरे ता user ले value change गरदा खेरी यो state को value change उनुपरे त्यों कसरी करने ता on change text बनने प्राप्प छा यहां यो change बाको text दिन शा आमला function लिन शा रा attribute मा फॉंक्शन का argument मा यहले text दिन शा जुन चाई user ले change गरेको नोया text हो यहां पनी महिले arrow function यूज़ करेको शूँ अब यहां चाई आमले state update गरनुपरे this.set state की change गरनुपरे ता state को add activity text चाई कियो ता यूट इंपूड अन्चेंज text ले देखो टेक्स्ट हो एती गरी सके पसी save गरनुष अब ये ती ता बायो user ले देखो input ले आमले state मा राखने कैम गरे हो इस्टेट लाई user ले चेंज गरदा update पनी गरे हूँ अब किये गरनू परेता यू बटन प्रेस हुँदा खेरी add activity वन्ने बटन प्रेस हुँदा खेरी यू list of activities माँ नए activity थापनू परे हूँ अब त्यो कसरी गरने था एसमा on press वन्ने अट्रिब्यूट दियू अगी माथी गरे जस्ते है यूसमा पनी फॉंक्शन बनारा पास करों this.add activity बटन प्रेस बन्ने यूवड़ा फॉंक्शन बनों स्वारी अगाडि अंडल बने रहन राखां अंडल add activity बटन प्रेस बन्रा बनों यो फॉंक्शन ने अगी बनाका जस्ते arrow फॉंक्शन बनों जस बित्रचे यामले user ले input गरेको value लेचे यो state मा बाका activities ले modify गरशों कसरी गरने था अई गरे जस्ते this.set state अब यहां किये modify गरनू परे अक्टिविटीज अब यहां किये गरनू परे बन्दा अल्रेडी अईले बहिराक अक्टिविटीज को लाइ लीनू परे हो रो त्यस्मा नौय आइटम थबनू परे बनेको यह आरेल मा नौय आइटम कॉनकाडिनेट गरनू परे त्योचे आरेको अप्रेशन हो तरह यहां अल्रेडी state मा बाका activity कोसरी लीने था सिदे इस.state.ACTI activities गरना पनी मिल्शा तरह यह गर्दा की प्रव्लम उन्चा बन्दा खेरी सेट इस्टेट बनेको छे असिंक्रोनस फंक्षन नो एल्ले असिंक्रोनस ली कायम गर्शा यू होँदा तपाहिसंगा तीन चारोड फंक्षन सेट इस्टेट कॉल गरनू बाचा जल्ले activities ले मोडिफाई गरे राशा बने तपाहिसले स्वोचे को जस्तो रिटन आउँदा सोचे को जस्त वालू बस्ताइने युए add activities मा नो सोचे को वालू आए दिन चा अब एल्लाई बेटर तरिकाले कसरी करने ता बन्दा यानेरी arrow function बना आरा जुन लेचे आर्गुमेंट के दिन चा बन्दा है प्रिवियस प्रिवियस स्टेट चाई एल्ले दिन चा एल्लाई एसरी यूज करों अब यानेरी activities मा लिन दाखेर चे दिस.state होई ना की प्रिवियस स्टेट.activities अनि एस मा नोया ब्यालू थापने आरे मा वनेको कौन काट करों कौन काट कुन व्यालू था यूजर ले एड़ आक्टिविटी टेक्स्ट मा देको यूपनी काँ वड़ा लिने था प्रिवियस स्टेट डट आड़ आक्टिविटी टेक्स्ट यानेरी यूड़ा पारंथेसिस छुटेगो सा कौन काट बनेको फॉंक्शन हो ये स्पित्र अरको यारे पास करनु परनेंचा पनेको यूँए अक्टिविटी आरे मा यूँए अरे यल्ले कौन काटिविटी नेशन कर चा जोड़ चा त्यस पसी आम रई स्टेट अपडेट उन्चा अब संग संग है यूजर को यूँए व्यालू आड़ बाईशा के बसी आमले स्टेव करनाश अब आपलाई रिलोड गर रहे रहां या नवय वालू थपाँ प्ले जोना आमरो लिस्ट मा आगी थे ना आड़ गरों यूँए प्ले आरायो अब डिसाइड गर रहे रहे रहां यहल्ले यूँए नवय अक्टिविटी दिन चा प्ले एंद बने पासी यह काम गरें हमिले यह टुटोरियल मा बटन कासरी यूज करने यूजर का इंपूट कासरी लिने रा इस्टेट कासरी मैनेज करने बने रा सीखे हूं